नमस्कार, मेरा नाम है Yoga Guru Suneel Singh और मैं योगा लवर ट्रस्ट का फाउंडर हूँ। आज एक ऐसे विषय के बारे में बात करने आया हूँ, हालांकि बहुत कॉमन है, लेकिन ये काफ़ी हद तक आपके बहुत सारे धन आपका खर्च होता है और आप मानसिक पीड़ा से गुजरते हैं। मैं बात करने जा रहा हूँ दांत, खाज, खुजली और फंगल। एक बार हो जाए तो आप निरंतर से परेशान रहते हैं। कई कई बार देखा गया लोग बीसों साल से इस समस्या से ग्रसित हैं। सबसे पहले आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि इनके कारण क्या होते हैं। कारण में जनरली ये देखा गया है कि हमारी बॉडी में टॉक्सिन्स का ज़्यादा बढ़ जाना, तेलीय गरिष्ठ भोजन का ज़्यादा सेवन करना, नमक को ज़्यादा लेना। फंगल का बहुत बड़ा रीज़न होता है हीट एंड मॉइस्चर, जहाँ पर भी नमी है। जनरली हमारे प्राइवेट पार्ट के आसपास, महिलाओं को ब्रेस्ट के नीचे या कई बार हमारे यहाँ इस पार्ट में भी हमें हो जाता है। विटामिन डी की हमारी बॉडी में कमी होना, विटामिन ए की कमी होना, विटामिन सी की कमी होना, ये बहुत सारे कारण हैं जिसके कारण हमें बीमारी हो जाती है। जब हमारी बॉडी में ज़्यादा टॉक्सिन हो जाते हैं और हमारी किडनी उनको, उन टॉक्सिन्स को बाहर नहीं निकाल पाती है, तो हमारे स्किन का काम होता है, फिर वो हमारे स्किन से बाहर आते हैं। जो लोग कोई फिजिकल फॉर्म ऑफ एक्सरसाइज नहीं करते हैं, उनकी बॉडी से पसीना नहीं आता है, उनको भी प्राय देखा गया है कि इस तरह की बीमारी हो जाती है। अब इसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं घरेलू उपचार के द्वारा, क्या ऐसे हम प्रिकॉशंस लें जिसके द्वारा हम इसको ठीक कर सकते हैं? तो इसके लिए पहले मैं आपको व्यवहारिक तरीके बता देता हूँ। जहाँ जो लोग को भी ये समस्या है उन लोग को क्या करना है, जनरली उनको ध्यान रखना है कि उनको कॉटन के कपड़े पहनने हैं और जहाँ पर भी उनको समस्या है वहाँ पर हीट और मॉइस्चर यानी नमी और गर्मी को उनको कम रखना है। यानी जब भी वो नहा के आते हैं तो उसको जहाँ पर भी उनका एरिया उसको ड्राई रखें, कॉटन के क्लोथ्स पहने, स्ट्रेस के लेवल को कम करें, because stress, stress भी एक बहुत बड़ा रीज़न होता है इसका। उसके अलावा उनको रोज़ कम से कम 40 मिनट सूरज की रोशनी के नीचे बैठना चाहिए। विटामिन डी जैसे मैंने बोला कि उसके कारण भी बहुत बड़ा रीज़न होता है। और बॉडी में कम जल, जब आप कम वाटर लेते हैं और, और आप तेलीय गरिष्ठ भोजन का ज़्यादा सेवन करते हैं तो हमारी बॉडी जो है, जो हमारी बॉडी में टॉक्सिन्स होते हैं वो स्किन के माध्यम से भी निकालती है। तो अब हमें सबसे पहले कौन सा ऐसा उपाय आंतरिक रूप से करना है जो हमें लाभान्वित करेगा। इसके लिए सबसे पहले आपने क्या करना है कि रोज़ मॉर्निंग में एक ग्लास गुनगुने पानी में एक आप पूरा नींबू निचोड़ के आधा चम्मच एप्पल साइडर विनेगर, चुटकी भर उसमें आप डालेंगे हल्दी पाउडर और चुटकी भर डालेंगे काले मिर्च पाउडर। इसको रोज़ सुबह आप खाली पेट लेंगे। पहला काम तो आप ये करेंगे।
उसके अलावा दिन भर में 10 से 12 ग्लास आप पानी पियेंगे। सप्ताह में एक दिन आप फास्टिंग करेंगे। जिस दिन आप फास्टिंग करेंगे तो गुनगुना पानी आप दिन भर में पियेंगे। अब लगाने के लिए आपने क्या करना है, उसके लिए आपने क्या करना है कि आप 10 नीम की पत्ती ले लीजिएगा और उनकी चटनी बना लीजिएगा और दो से तीन चम्मच फ्रेश अगर एलोवेरा मिल जाता है जेल तो उसको डाल दीजिएगा, अदरवाइज़ बाज़ार से भी मिला जेल आप डाल के मिक्स कर लेंगे। और इसको जहाँ पर भी आपको ये प्रॉब्लम है, फॉर एग्जांपल अगर मुझे यहाँ पर है तो इसको लगा लिया और 15 मिनट बाद गुनगुने पानी से धो लिया। दिन भर में दो से तीन बार ज़रूर कर लीजिए। रात को सोने से पहले इस उपाय को जो मैं बता रहा हूँ आप ज़रूर करेंगे। इसके लिए आपने क्या करना है कि आधा कप पानी में एक चम्मच एप्पल साइडर विनेगर को डाल दीजिए और फिर कॉटन से जहाँ पर भी आपको ये समस्या है वहाँ पर इसको आप लगा दीजिए। पंद्रह मिनट लगे रहने दीजिए, उसके बाद गुनगुने पानी से इसको धो डालिए और पूरा ड्राई करके आप फिर आप रात में सो सकते हैं। आप अगर वर्किंग हैं तो आप क्या कर सकते हैं कि नारियल का तेल अपने ऑफिस में रख लीजिए, या आप घर पे रहते हैं या हाउस वाइफ हैं तो आप नारियल का तेल दिन भर में चार पांच बार उस एरिया में नारियल का तेल आप लगाइए तो इससे भी आपको बहुत लाभ होगा। उसके अलावा मैं आपको योग का एक दो चीज़ बताने जा रहा हूँ, because मैंने आपको बताया कि स्ट्रेस का भी बहुत बड़ा रीज़न होता है। उसके लिए आपने क्या करना है, दोनों हाथ ऐसे ज्ञान मुद्रा में रखे, कमर गर्दन सीधी करते हुए रोज़ रात को सोने से पहले करेंगे। आपने आपने लंबा गहरा सांस भरा और सांस को छोड़ते हुए ओम मंत्र का उच्चारण करना है इस शैली से, देख लीजिए। ओम। इस तरह कम से कम पाँच मिनट रोज करेंगे। दूसरा आप क्या करेंगे, अनुलोम विलोम प्राणायाम होता है। आपने राइट नॉस्ट्रल को बंद किया, लेफ्ट से चार काउंट करते हुए सांस भरा, राइट से निकाला चार काउंट करते हुए, फिर राइट से भरा और लेफ्ट से निकाल दिया। ये एक राउंड होता है, इसको कम से कम आप पाँच से लेकर दस मिनट रोज करेंगे। इन सारे उपायों को यदि आप कर लेते हैं और अपने स्ट्रेस के लेवल को कम रखते हैं तो आप देखेंगे इस समस्या से काफ़ी हद तक आप इसको जड़ से दूर कर पाएंगे। लेकिन एक जो सावधानी रखनी सबसे इंपॉर्टेंट ये है, आप ठीक भी हो जाते हैं उसके अलावा भी आपको ये जो फार्मूलाज हैं और ये जो लगाने वाले ऑइंटमेंट जो मैंने बताया हुआ है, इसको एक महीने तक कंटिन्यू आपको करना है। धन्यवाद, नमस्ते।